राज्य भर में हुए 17 अधिकारियों के तबादले के साथ ही पूर्वी सिंहभूम जिले में डीसी सूरज कुमार का भी तबादला किया गया और इस तबादले के साथ ही जाधव विजया नारायण राव 2015 बैच की आईएएस ऑफिसर ने उपायुक्त का पदभार आज ग्रहण किया। ऐसे में हम बातचीत करते हैं वर्तमान उपायुक्त से और जानते हैं कि क्या कुछ प्रायोरिटी रहेगी उनकी और उनकी छवि जो बनी रही है लेडी सिंघम के तौर पर, तो क्या वो इस छवि को बरकरार करेंगी। साथ ही हम बातचीत करते हैं पूर्व उपायुक्त सूरज कुमार से भी और जानेंगे कि क्या रहा उनके 2 साल के कार्यकाल का पूरा दौर कैसा रहा और क्या कुछ दिक्कतें उनके सामने आई। तो देखिए Jamshedpur से मेरी यह खास रिपोर्ट।
ज़िले ने अचीव किया है, उनको मेंटेन करना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और जितने भी सरकार के ध्येय धोरण है, जितने भी पॉलिसीज़ है, उनको धरातल पे लाना एंड लास्ट माइल में जो इंसान खड़ा है उस तक ये सब पहुंचना, मुझे लगता है ये सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी रहेगी हमारी। और आप सबका सहकार्य और सहयोग अपेक्षित है और मुझे आशा है कि आप जितना सूरज सर के साथ कंधे से कंधा मिला के आप सब लोगों ने काम किया, उतना ही सारे हमारे मीडिया बंधु भी हमें इसमें हेल्प करेंगे।
सर, जब प्रभार लिए थे उसमें कोरोना सबसे बड़ी चुनौती थी और पहले दिन से ही इसमें।
है अभी चीज़ें चेंज हो गई है, इवन हम भी उसके साथ यूज टू हो चुके हैं, मगर फिर भी प्रिवेंशन एक सबसे बड़ी चुनौती है ही आज के तारीख में। और मुझे लगता है कि काफ़ी सारे इधर सिस्टम्स इस्टेब्लिश है, तो धीरे धीरे सीख के उसी को हम लगता है कि मेंटेन करना भी एक मेरे लिए चुनौती है।
चलो, धन्यवाद।
आपकी छवि लेडी सिंघम के तौर पर जानी जाती थी, तो क्या आप इस छवि को यहाँ पे भी बरकरार रखेंगे?
Thank you. आप ही लोगों ने वो नाम दिया हुआ है। नहीं, देखिए, एसडीओ शिप के जो दिन होते हैं वो ऐसे ही जोशपूर्ण होते हैं, उसमें काम पहले होता है, लोग सोचते बाद में है। तो वो उस टाइम का टेन्योर का टैग था। तो मुझे लगता है कि हमें वक्त के साथ और अलग अलग पोस्टिंग्स के साथ एक अलग मैच्योरिटी आती है और हमारे जो सीनियर्स होते हैं वो इसमें मैच्योरिटी लाने में काफ़ी हेल्प करते हैं हमें। बात लेडी सिंघम की नहीं है, बात है एक अच्छे हार्ड वर्किंग एंड ईमानदार अफसर होने की, और मुझे लगता है कि यही हमारे मेन सर्विस के प्रिंसिपल्स हैं। Thank you.
जिला में मुझे काम करने के 3 अवसर मिले। पहले अनुमंडल पदाधिकारी धालभूम के रूप में, उसके बाद फिर उप विकास आयुक्त पूर्वी सिंहभूम के रूप में, उसके बाद फिर उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम के रूप में। तीनों टेन्योर की अपनी अलग चैलेंजेस थे, अपनी एक अलग अपॉर्चुनिटी थी। पूर्वी सिंहभूम ने मुझे इन चैलेंजेस के बीच में ना सिर्फ प्रोफेशनली रूप से बल्कि पर्सनल रूप से भी बहुत ज़्यादा ग्रो कराया। मैं एक इंडिविजुअल के रूप में बहुत ज़्यादा सीखा हूँ पूर्वी सिंहभूम जिला से, यहाँ के लोगों से, और बहुत ही एनरिचिंग एक्सपीरियंस रहा था। एक ऐसा अनुभव है जिसको मैं भुला नहीं सकता। स्पेशली एक प्रकार से मेरी पूरी शिक्षा दीक्षा यहीं से हुई है। मेरा घर बिल्कुल पास में जो एक्सटेंडेड Jamshedpur ही कहलाता है, तो एक तरीके से मेरा पूरा होम डिस्ट्रिक्ट ही था, तो वहाँ काम करने की एक फीलिंग अलग होती है। उपायुक्त के टेन्योर में कोविड के क्षेत्र में या यास साइक्लोन है उसके क्षेत्र में या फिर सोशल इंडिकेटर्स के क्षेत्र में अमिड कोविड काम करने का एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला। एक बहुत ही डेडिकेटेड टीम के साथ मैंने काम किया है, जिस डेडिकेटेड टीम ने 24 घंटे बिना थके बिना हारे काम किया है और उतना ही सपोर्ट, प्यार और स्नेह मुझे पूर्वी सिंहभूम की जनता से और आप लोगों से मिला है, जिसके लिए मैं हमेशा हमेशा इस ज़िले का ऋणी रहूँगा, इस ज़िले के लिए कृतज्ञ रहूँगा। मेरी और एक खुशकिस्मती है कि मुझसे प्रभार एक बहुत ही सख्त, ईमानदार और दबंग ऑफिसर के रूप में जाने वाली विजया ने लिया है और विजया का फर्स्ट टेन्योर है। बहुत ही जोश खरोश के साथ में काम करती हैं, बिल्कुल एक अलग स्टाइल ऑफ वर्किंग है, एक अलग डिस्टिंक्ट पहचान है हमारे पूरे लोगों के बीच में। एक बहुत ही सुलझी हुई क्लियर कट डायरेक्शन देने वाले आईएएस ऑफिसर के रूप में जानी जाती हैं। तो मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इनके लीडरशिप में पूर्वी सिंहभूम जिला जो है वो नई ऊंचाइयों को छुएगा और मैं विजया को इनके नए टेन्योर के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं और साथ ही साथ पूरे पूर्वी सिंहभूम जिला वासियों को और आप सब मीडिया कर्मियों को स्पेशली बहुत ही तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, इतना स्नेह दिया और इतना कुछ सिखाया है। पूर्वी सिंहभूम के निवासियों, इसका ख्याल रखना।
तो काफ़ी उम्मीदों और शुभकामनाओं के साथ विजया जाधव राव ने उपायुक्त का पदभार ग्रहण किया। ऐसे में पदभार ग्रहण करते हुए जाधव विजया राव अपने पिता को याद करते हुए भावुक भी हो गई। हमने सूरज कुमार से भी बातचीत की और उनका यही कहना था कि अपना शहर होने के कारण इस शहर से लगाव ज़रूर रहा। साथ ही उन्होंने नए उपायुक्त को कई शुभकामनाएं भी दी। यही उम्मीद की जा सकती है और शहरवासी अब यही उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले समय में नई आईएएस ऑफिसर और शहर की नई उपायुक्त इस शहर की गतिविधि में बदलाव ज़रूर करे और जो उम्मीदें हैं उनसे जो उम्मीदें लगाई जा रही है उन उम्मीदों को पूरा करने में वो सफल साबित हो। तो इसी के साथ नमस्कार, मैं राजलक्ष्मी live लगातार से।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।